नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे SSC staff selection commission government of India Delhi police constable के प्रीवियस ईयर पेपर की, जो 5 दिसंबर 2017 को आयोजित किया गया था। पूरा पेपर हम आपको सॉल्व करवाएंगे। आपको बता देना चाहते हैं ये पेपर 10 बजे से हुआ था और डेढ़ घंटे का इसमें समय दिया गया था विद्यार्थियों को। 100 अंकों का पेपर था, 100 प्रश्न पूछे गए थे इसमें। और पहला प्रश्न की तरफ बढ़ने से पहले आपको बता दें, यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सभी पेपर हम आपको सॉल्व करवाएंगे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे और इन पेपरों का भी हम आपको सॉल्यूशन करवाएंगे। पहला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। दरवाजा लकड़ी का है, कमीज में कपड़ा से बना होता है, यानी कि दरवाजा लकड़ी का बना है तो कमीज कपड़े से बना होता है। सही उत्तर हो जाएगा कपड़ा, ऑप्शन नंबर चार क्लॉथ इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में संबंधित अक्षरों को चुनिए। यहाँ आपको कुछ अक्षर दिए गए हैं और इससे संबंधित अक्षर आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो W D you x ओ, यानी कि ये क्रम है और इसी ही क्रम में ये शब्द सही और स्टिक बैठ रहा है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में संबंधित संख्या को चुनिए। यहाँ संख्या चार अन, चार अनुपात चौसठ समानुपात छः अनुपात, तो यहाँ दो सौ सोलह हो जाएगा। हम आपको बता देना चाहते हैं चार का क्यूब चौसठ है और छः का क्यूब दो सौ सोलह हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, उसमें से आपको विषम शब्द बताना है। यहाँ कार, साइकिल, ट्रक और सड़क दे रखी है, तो यहाँ बाकी सब व्हीकल है और सड़क एक है ऐसा जहाँ व्हीकल चलते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, रोड। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न संख्या नंबर पांच, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षरों को चुनिए। यहाँ कुछ अक्षर दे रखे हैं आपको, उनमें से एक अलग शब्द बताना है। आप देख पा रहे होंगे जो इसका सही उत्तर है वो जे ओ you see, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या का चुनाव कीजिए। यहाँ जो संख्या दे रखी है उसमें से विषम संख्या का चुनाव आपको करना है। यहाँ चौदह छप्पन, बारह अड़तालीस, आठ बत्तीस, छः तीस, बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे सभी में चार का भाग जा रहा है, लेकिन छः तीस पाँच में भाग जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी सही ऑप्शन हो जाएगा, चार नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या का चुनाव कीजिए, संख्या युग्म को चुनिए। यहाँ कुछ संख्या है और उसका युग्म दे रखा है, उसमें से सही का आपको विकल्प चयन करना है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। तिरपन बयालीस सोलह। आप वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला प्रश्न पूछा गया था, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं? आप आकृति को ध्यान से देख लीजिए और इसमें पूछे गए हैं कि कितने त्रिभुज हैं। ऑप्शन आपके सामने है, पाँच इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दी गई आकृति में कितने आयत है? तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे सही उत्तर हो जाएगा दस। अगला प्रश्न पूछा गया है, नीचे दी गई आकृति में जेड युक्त फलक के विपरीत क्या आएगा? जेड युक्त सबसे ऊपर दे रखा है, उस फलक के नीचे क्या आएगा? आपको ऑप्शन इस प्रकार है और सही उत्तर के इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दी गई आकृति में कितनी सतह, बहुत ही शानदार प्रश्न है ये, कितनी सतह है इस आकृति में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दस सतह है जो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दी गई नीचे दी गई आकृति में से उस आकृति का चुनाव कीजिए जो प्रश्न आकृति में चिन्हित है, यानी कि आप इस आकृति को ध्यान से देखिए और इसका उत्तर आपको देना है। ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे एक दो तीन और चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। तो करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, नीचे दी नीचे के प्रश्न आकृति में दिए गए अनुसार कागज को मोड़कर छेदन तथा खोलने के बाद वह किस प्रकार की आकृति जैसा दिखेगा? आपको यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं, उत्तर यहाँ आपको देने हैं। ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार। सही उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए दो सही उत्तर है इसका। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि एक दर्पण को ए बी रेखा पर रखा जाए तो नीचे दी गई उत्तर आकृति में से उस आकृति में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही दर्पण प्रतिबिंब होगी? यहाँ आप देख पा रहे होंगे ट्रंप एच ट्वेंटी वन दे रखा है इन्होंने, और इस आकृति का जो प्रतिबिंब बनेगा वो किस प्रकार का बनेगा, तो इसका करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो नीचे दिए गए शब्दों के अक्षर का प्रयोग करने, करके बनाया जा सकता है। बहुत ही शानदार। तो यहाँ आप शब्द देख पा रहे होंगे, मोमेंट्री, और इसका सही उत्तर की बात करें तो T O N E R toner. अगला प्रश्न है, गोल्ड, कार्बन और मेटल, ये एक आरेख जो नीचे दिए गए वर्गों को संबंधित निरूपण करता है, सोना, कार्बन और धातु। तो इसमें कौन सा आरेख इसका सही निरूपण करता है? तो ऑप्शन नंबर करेक्ट आंसर की बात करें तो चार नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रखा है, नीचे दी गई आकृति में कितने भारतीय क्रिकेटर व्यापारी नहीं हैं? जो कितने क्रिकेटर हैं जो भारतीय जो व्यापारी नहीं है, तो सही उत्तर की बात करें ऑप्शन आपके सामने है और इसका सही उत्तर है वो तेईस, ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीचे निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह स्थान पर कौन सी आकृति आएगी? यहाँ आपको प्रश्न चिन्ह दिखाई दे रहा है अठासी, एक सौ इक्कीस और उसके नीचे जो प्रश्न चिन्ह है उसमें कितने अंक आएंगे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चौरासी, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रखा है, आपको कुछ कूट भाषा दे रखी है और उसमें आपको चुनाव करना है। कुछ आकृतियां छोटी है, कुछ कोई छोटा लाल नहीं है, सभी छोटी आकृतियां हैं और कुछ लाल छोटे हैं, यानी कि आपको इनमें से उत्तर देना है। और सही उत्तर की बात करें तो यह न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो सही है, यानी कि सभी गलत हैं। ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न की बात करें तो यहाँ भी कूट भाषा में कुछ आपको दे रखा है और उसके हिसाब से आपको उत्तर का चयन करना है। यहाँ कूट में दे रखा है, कथन है कुछ कलम गोल है, सभी गोल काले हैं, और निष्कर्ष है सभी काले कलम हैं और कुछ गोल काले हैं, और तीसरा निष्कर्ष दे रखा है सभी गोल कलम हैं। तो यहाँ सही उत्तर की बात करें तो यहाँ केवल निष्कर्ष दो सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रखा है, जे पी का पुत्र है, पी क्यू की बहन है, क्यू एम का पुत्र है, एम पी से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ माता या पिता, ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रखा है, अनिल सुमन का पति है जो कि पंकज की पुत्री है, राहुल सुमन का एकमात्र भाई है, अनिल राहुल से किस प्रकार संबंधित है? बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो ऑप्शन नंबर इसका जीजा ऑप्शन सही हो जाएगा, option number A, brother in law.
अगला प्रश्न पूछा गया था, रोहित और मोहित की वर्तमान आयु क्रमश 48 वर्ष है तथा 32 वर्ष है, यानी कि रोहित की 48, मोहित की 32 वर्ष है। 12 वर्ष पूर्व रोहित और मोहित की आयु का अनुपात क्या था? तो नौ अनुपात पांच, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, ए बी सी एक कार्य को क्रमश 48, 12 और 24 दिनों में कर सकते हैं, तो ए बी सी मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में करेंगे? बत्तीस बटे सात सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न, नीचे दी गई चार आकृतियाँ दी गई है और तीन किसी प्रकार से समान है, एक भिन्न है तो भिन्न आकृति का चुनाव करें। तो यहाँ आप आकृति देख पा रहे होंगे और ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, नीचे दिए गए प्रश्न में चार आकृतियाँ दी गई है जिनमें से तीन किसी प्रकार एक गुण के आधार पर समान है और एक अलग है, तो अलग आकृति का चयन करें। आपको सही उत्तर देना है। आकृति आप देख पा रहे होंगे और सही उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, नीचे दिए गए चार आकृतियाँ और तीन में एक समान है और एक एक अलग है, तो उस अलग का चयन करना है आपको। आकृतियाँ आप देख पा रहे होंगे, तो कौन सी, तो सही उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो, यहाँ आप दो तीर देख पा रहे हैं, बाकी सभी आकृतियों में एक तीर है। अगला प्रश्न है, चार छः दस अट्ठारह चौंतीस और अगला क्रम लुप्त संख्या में क्या आएगा? तो छियासठ है, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चार नौ उन्नीस उनतालीस क्रम का अगला पद क्या आएगा? तो उनासी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में दी दिए गए विकल्पों में से उस प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति का आए चुनाव करें, तो कौन सी आकृति आएगी, इसका उत्तर आपको देना है। यहाँ आप देख पा रहे होंगे एक एक सरल रेखा यहाँ लगातार बनती जा रही है, तो यहाँ आपको इससे अगली आकृति की अगली सरल रेखा बनानी होगी। तो ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली आकृति का चुनाव करें। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी, इसका चुनाव आपको करना है। तो यहाँ आपको बता देते हैं ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित चित्रों में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली आकृति का चुनाव करें। बहुत ही शानदार प्रश्न है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे आकृति से संबंधित प्रश्न ज़्यादा पूछे गए हैं। तो इसके सही उत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा।
तैतीसवां प्रश्न पूछा गया था, एक विशिष्ट कोड भाषा में फेलियर को nine six four three two इसी प्रकार लिखा जाता है, तो आप देख पा रहे होंगे फ्लाइट को किस प्रकार लिखा जाएगा, फ्लाइट को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो सही उत्तर की बात करें तो nine six three eight one seven option number दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न चौंतीस है, किसी विशिष्ट कोड भाषा में फ्लोक को फोर्टी सेवन स्टार को सड़सठ लिखा जाए तो रुस्ट को किस प्रकार लिखा जाएगा, तो यहाँ अठहत्तर इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, एक विशिष्ट कोड कोड भाषा में साइंस को V Z L B Q Z S लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में फर्स्टोम को किस प्रकार लिखा जाएगा, तो सही उत्तर की बात करें तो I Q sorry I O X P W L P option number दो सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा अल्पाधिकार की परिभाषा से सर्वाधिक निकट है, यानी कि पैंतीस प्रश्न इससे संबंधित है, रीजनिंग से संबंधित। अब आपको सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न बताने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अल्पाधिकार की परिभाषा से के सर्वाधिक निकट है, तो यहाँ सिगरेट उद्योग सही उत्तर हो जाएगा। पूर्व प्रतियोगिता की आवश्यक शर्तों में से एक है, तो सही उत्तर की बात करें तो किसी एक समय में एक जैसे सामानों के लिए एक समान मूल्य, ऑप्शन नंबर इसकी बात करें तो दो ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सी एजेंसी म्यूचुअल फंड के लिए एक विनियामक विनिया विनियामक की भांति कार्य करती है, कौन सी ऐसी है, तो सेबी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष की गई थी, तो इसका सही उत्तर 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवस्थापिका का कार्य नहीं है, तो व्यवस्थापिका का कार्य क्या नहीं है, बजट बनाना, ऑप्शन नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर। अगला प्रश्न था, सामाजिक समझौता सिद्धांत के प्रणेता कौन थे, तो हॉब्स, लॉक, रूसो सभी विकल्प सही हैं। यहाँ इसकी सही उत्तर की बात करें तो सामाजिक समझौते के सिद्धांत के प्रणेता हॉब्स, लॉक और रूसो तीनों ही सही उत्तर हैं। किस वैधानिक संशोधन के द्वारा दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई थी? बहुत ही शानदार प्रश्न है। और सही उत्तर की बात करें तो उनहत्तरवां संविधान संशोधन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ वर्णित करता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या वर्णित करता है? आपको इसका सही उत्तर देना है। तो संविधान संशोधन की संसद शक्ति को वर्णित करता है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में स्थित है? बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो राखीगढ़ इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दिल्ली के हौज खास क्षेत्र के चार मीनार, चोर मीनार, सॉरी, दिल्ली के हौज खास क्षेत्र में चोर मीनार द्वारा बनाई गई थी। चोर मीनार किसके द्वारा बनाई गई थी? तो अलाउद्दीन खिलजी इसका सही उत्तर हो जाएगा। सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना था? कौन से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में जो वंदे मातरम गीत है वो लोगों का लोकप्रिय बना? तो यहाँ स्वदेशी आंदोलन इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थान दिल्ली सल्तनत की अल्पकालीन राजधानी थी? यानी कि दिल्ली सल्तनत की अल्पकालीन राजधानी कौन सी थी? तो देवगिरी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, ढाई दिन का झोंपड़ा किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान इसका सही उत्तर हो जाएगा। योंगस त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मणिपुर में योंगस का त्योहार मनाया जाता है। कश्मीर की पूर्वी सीमा लद्दाख क्षेत्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। जलपाईगुड़ी किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो तीस्ता नदी के किनारे स्थित है जलपाईगुड़ी, सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा भौतिक लक्षण सिंधु और गंगा नदी की घाटियों के बीच जल विभाजक की भांति कार्य करता था? तो यहाँ अरावली रिज इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि गंगा और सिंधु घाटी नदी के मध्य जल विभाजक की भांति का कार्य करता है। अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बेरेन आइलैंड कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह यानी कि अंडमान द्वीप समूह में स्थित है भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी और जिसका नाम है बेरेन आइलैंड। अगला प्रश्न है, वर्तमान में विश्व के कपास निर्यातक देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो यह द्वितीय स्थान इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत का कौन सा क्षेत्र अपनी वर्षा का अधिकांश भाग उत्तरी पूर्वी मानसून से प्राप्त करता है? भारत का कौन सा क्षेत्र है जो वर्षा का सर्वाधिक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कोरोमंडल व रायलसीमा। अगला प्रश्न है, जब एक गतिशील पिंड की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी सतीज तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? यानी कि एक गतिशील पिंड की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? तो चुगनी हो जाती है उसकी गति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता सबसे अधिक है? यहाँ आपको चार ऑप्शन, तो जल इसका सही उत्तर हो जाएगा। तापमान को किसी विशिष्ट डिग्री में व्यवस्थित रूप से प्रयुक्त होने वाले उपकरण को क्या कहलाता है? थर्मोस्टेट इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मनुष्य के नाखून बने होते हैं, मनुष्य के नाखून किससे बने होते हैं ये आपको बताना है। तो केराटिन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नाखून और बाल एक ही चीज से बने होते हैं, वो केराटिन से बने होते हैं। कौन सी धमनी मानव शरीर में ऑक्सीजन युक्त रक्त की परिवहन नहीं करती है? तो यहाँ सही उत्तर की बात करें तो पल्मोनरी आर्टरी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हरे पालक में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जो हरे पालक है उसमें प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो यहाँ विकल्प सभी उत्तर सही है, विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी तीनों ही ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन से हाइड्रोकार्बन एलपीजी की मुख्य घटक है? तो यहाँ प्रोपेन और ब्यूटेन इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो दोनों ही हाइड्रोकार्बन यानी कि एलपीजी की मुख्य घटक है। निम्नलिखित में से कौन सा गलेना के नाम से भी जाना जाता है? बहुत ही शानदार प्रश्न है, गले, गलेना के नाम से किसे जाना जाता है? तो लेड सल्फाइड इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मैंग्रोव वनस्पति है? मैंग्रोव वनस्पति कौन सी है? तो इसका सही उत्तर आपको बताना है और इसका सही उत्तर हो जाएगा राइजोफेरा, जो एक मैंग्रोव वनस्पति है। अगला प्रश्न है, वायु गुणवत्ता सूचकांक। तो वायु गुणवत्ता सूचकांक का सही उत्तर की बात करें तो वायु की गुणवत्ता दर्शाने वाला एक पैमाना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र क्षेत्र में पाया जाता है? कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र है जो क्षेत्र में पाया जाता है? जल पारिस्थितिकी तंत्र है वो पाया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाल दिवस 2017 के मौके पर किस राज्य सरकार ने बच्चों के लिए मुख्यमंत्री शाला सुरक्षा योजना की शुरुआत की थी? तो यहाँ सही उत्तर की बात करें तो छत्तीसगढ़ इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार की संपदा योजना संबंधित है। खाद्य प्रसंस्करण प्रसंस्करण से संबंधित है भारत की संपदा योजना। अगला प्रश्न है, वर्ष 2017 में भारतीय नौसेना की सेवा में शामिल निम्नलिखित में से कौन सी एक नवनिर्मित भारतीय परमाणु पनडुब्बी है? तो यहाँ इसका सही उत्तर हो जाएगा अरिदमन।
अगला प्रश्न है, डिजी लॉकर के बारे में क्या सत्य नहीं है? डिजी लॉकर के बारे में क्या सत्य नहीं है? दस्तावेज की प्रति इलेक्ट्रॉनिक रूप से व्यक्ति के निजी कंप्यूटर और मोबाइल फोन में भंडारित होती है, ये सही नहीं है। अगला प्रश्न है, 2020 ग्रीष्म ओलंपिक खेलों की मेजबानी किसके द्वारा की गई थी? 2020 तो टोक्यो इसका सही उत्तर हो जाएगा। अंडर 17 फीफा विश्व कप 2017 कहाँ आयोजित किया गया था? बहुत ही शानदार, तो भारत इसका सही उत्तर हो जाएगा। चीन ने एक रणनीतिक स्थल हेबन तोता, चीन ने एक रणनीतिक स्थल हेबन तोता गहन बंदरगाह में 70% हिस्सा खरीदा है, ये किस देश में स्थित है? तो श्रीलंका इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नेपाल और भूटान ने हाल ही में भारत की डिजिटल पेमेंट सर्विस का प्रयोग करने हेतु निम्नलिखित में से किस उद्यम का सहयोग मांगा है? यानी कि डिजिटल के लिए किस उद्यम का सहयोग मांगा है? तो यहाँ एनपीसीआई, एनपीसीआई से सहयोग मांगा है चीन और सॉरी यहाँ नेपाल और भूटान ने भारत की एनपीसीआई एजेंसी से। सैंतालीसवें सैंतालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में गोल्डन पीकॉक अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? बहुत ही शानदार है प्रश्न और इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर फिल्म ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन समुद्र में असाधारण वीरता के लिए आईएमओ अवार्ड से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला बनी है? यानी कि आईएमओ अवार्ड से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला बनी है जो समुद्र में असाधारण वीरता के लिए बनी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राधिका मेनन। अगला प्रश्न है, भारत सरकार का जीईएम संबंधित है, जीईएम पोर्टल है वो किससे संबंधित है? तो यहाँ सार्वजनिक खरीद ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा। भारत सरकार द्वारा हाल ही में बनाए गए मुद्रा बैंक का वर्णन कार्य करता है, किस कार्य को करती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सूक्ष्म उद्योगों को ऋण व वित्त उपलब्ध कराना, इसका उत्तर सही हो जाएगा। भारत और बांग्लादेश के बीच किस नदी के जल के बंटवारे को लेकर विवाद है? तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा तीस्ता नदी। अगला प्रश्न है, रिपो शिखर सम्मेलन का संबंध, रियो सॉरी रियो शिखर सम्मेलन का संबंध है, रियो शिखर सम्मेलन का संबंध किससे है? तो ये सही उत्तर हो जाएगा जैव विविधता पर सम्मेलन होता है। नदियों में जल प्रदूषण के स्तर को मापा जाता है, किसके द्वारा मापा जाता है? ऑक्सीजन की विघटित मात्रा से नदियों का जल प्रदूषण मापा जाता है। अगला प्रश्न है, हेंग हेफनर का इक्यानवे वर्ष की अवस्था में सितंबर 2017 में निधन हो गया था, वो किस संस्थान से जुड़े हुए थे? तो इनका सही उत्तर हो जाएगा प्ले बॉय पत्रिका से संबंधित थे हेग हेफनर। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले रामनाथ कोविंद किस राज्य के राज्यपाल थे? तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा बिहार राज्य के राज्यपाल थे, उसके बाद भारत के राष्ट्रपति बने हैं रामनाथ कोविंद। निम्नलिखित में से कौन सा शहर खुले में शौच मुक्त होने वाला भारत का पहला शहर था? तो इसका सही उत्तर की बात करें तो मैसूर जो खुले में शौच मुक्त होने वाला भारत का पहला शहर बना था। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य टाइगर कॉरिडोर में एक नहर पर पर्यावरण के अनुकूल पुल बना रहा है, पुल का विकास करेगा? बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो तेलंगाना इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अंडररूट जीरो दशमलव जीरो छह दो पांच का मान कितना होगा? तो सही उत्तर की बात करें तो जीरो पॉइंट दो पांच। अगला प्रश्न है, कोष्टक one plus two plus three plus four plus five twenty बटे सेवन कोष्टक बंद का मान क्या होगा? तो तीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न दो बटे तीन से बड़ा है? तो छह बटे सात ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दो तीन चार तथा छह से विभाजन करने पर प्रत्येक संख्या में एक शेष देने वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा one zero zero nine, option number तीन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आप देख पा रहे होंगे इसका मान क्या है? उसकी मान की बात करें तो दो इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। प्रश्न संख्या नंबर इक्यानवे की बात करें, यदि एक संख्या ए और दूसरी संख्या बी से तीस प्रतिशत कम है तथा बी एक सौ पचास से बीस प्रतिशत अधिक है तो ए का मान क्या होगा? तो एक सौ छब्बीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये अगला प्रश्न है, यदि ए बराबर पाँच बटे चार बी बराबर बी बराबर है दो बटे दस सी हो तो ए बी सी का मान क्या होगा? तो पाँच अनुपात चार अनुपात बीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। खिलाड़ियों तथा उनके प्रशिक्षण की औसत आयु तैंतीस वर्ष है। पहले पांच खिलाड़ियों का औसत आयु उनतीस और शेष छह खिलाड़ियों की औसत आयु तीस वर्ष है, तो प्रशिक्षण की प्रशिक्षक की आयु क्या होगी?
यहाँ आप देख पा रहे होंगे ग्यारह खिलाड़ियों और उनके प्रशिक्षक की औसत आयु तैंतीस वर्ष है। तो यहाँ प्रशिक्षक की आयु कितनी हो जाएगी, यहाँ आपको बताना है, तो इकहत्तर इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आठ हजार रुपये पर ढाई प्रतिशत वार्षिक प्रतिवर्ष की वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर कितना होगा? तो सही उत्तर हो जाएगा पाँच। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि चालीस कुर्सियां दस हजार रुपये में खरीदी गई और साठ प्रतिशत लाभ कमाने के लिए दस हजार रुपये में कितनी कुर्सियां बेची जाएगी? तो पच्चीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पीयूष अपनी पुस्तक पीयूष अपनी वस्तु के मूल्य को उनके क्रय विक्रय सॉरी क्रय मूल्य से तीस प्रतिशत अधिक अंक अंकित करता है। यदि बीस प्रतिशत की छूट के पश्चात उस वस्तु को बेचता है तो कितने रुपए में बेचेगा? तो यहाँ सात सौ पचास रुपये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक वर्ग के क्षेत्रफल तथा उसके भीतर खींचे गए वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? चौदह अनुपात ग्यारह। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति तीन किमी की चार समान परिधि दस, बीस, तीस और चालीस किमी प्रति घंटे की रफ्तार से दूरियां तय करता है, उसकी औसत गति प्रति घंटे क्या होगी? यानी कि दस, बीस, तीस और चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो दूरियां तय करता है, चार क्रमश जो दूरी तय करता है वो, तो इसकी औसत दूरी जो चाल है वो क्या होगी? तो नौ पॉइंट दो किलोमीटर प्रति घंटा। अगला प्रश्न है, पी ने एक व्यापार अस्सी आठ लाख रुपए में सॉरी अस्सी हजार रुपये में आरंभ किया और उसे कुछ महीने पश्चात क्यू साठ हजार रुपये के साथ उसमें जुड़ गया। यदि वर्ष के अंत में दो अनुपात एक के अनुपात से बांटा गया हो तो व्यापार में कितने महीने पश्चात शामिल हुआ है? तो चार महीने पश्चात इसका सही उत्तर हो जाएगा। अंतिम प्रश्न है आज का और पूछा गया है, एफ तथा एम मिलकर एक कार्य को आठ दिन में कर सकते हैं। एफ अकेला उसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है और एम उस कार्य को अकेला कितने दिन में कर सकता है? आपको बताना है। एफ अकेला बारह दिन में, दोनों मिलकर आठ दिन में कर सकते हैं, तो एम अकेला उस कार्य को कितने दिनों में कर सकता है? तो चौबीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये थे delhi police का पहला पाँच दिसंबर को जो आयोजित किया गया था पेपर। अगले पेपर भी हम आपको लगे जल्द ही उपलब्ध करवाएंगे, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखें। हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना। चैनल पर पहली बार है और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। शिक्षा और रोजगार से जुड़ी हुई जानकारी सबसे पहले हम आपको देते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।